दोस्तों, बिहार लोक सेवा आयोग मतलब bpsc के माध्यम से एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। साथियों, आपको बता दें bpsc tre 2.0 के लेकर आज एक लेटर पब्लिश किया गया है। इसमें साफ-साफ लिख दिया गया है कि NIOS डीएलएड वाले अभ्यर्थी bpsc tre 2.0 में नहीं भाग ले सकते हैं। साथियों, आपने एग्ज़ाम का फॉर्म फिलअप किया है और आपने पैसा भी पेमेंट कर दिया है और bpsc के माध्यम से ऐसा बताया गया कि अगर आपने फॉर्म फिलअप कर दिया है, पैसा पेमेंट कर दिया है, आपका admit card तो बन चुका है, लेकिन आप अगर एग्ज़ाम में बैठना चाहते हैं तो बैठिए, लेकिन आपकी रिजल्ट नहीं दी जाएगी। साथियों, मतलब आप अगर एग्ज़ाम देते हैं तो आपके लिए बस एग्ज़ाम का क्वेश्चन प्रैक्टिस सेट बन के रह जाता है। आपको बता दें साथियों, क्या कुछ खबर आई है इसके बारे में हम विशेष चर्चा करेंगे। साथ में bpsc tre 2.0 का admit card हम कैसे डाउनलोड करेंगे यह भी बताएंगे आपको। साथियों, आपको बता दें कि आज जो लेटर पब्लिश किया गया है शिक्षा विभाग या कहें तो bpsc के माध्यम से, जिसमें यह क्लियर कर दिया गया कि NIOS वाले अब bpsc tre 2.0 primary teacher के लिए वैलिड नहीं है, या सिक्स टू एट में अगर वे डीएलएड लगाकर ग्रेजुएशन, अ, लगाकर सिक्स टू एट के लिए फॉर्म भरे थे तो उसमें भी आप, अ, वैलिड नहीं है। ऐसे में NIOS के छठे चरण के अभ्यर्थी और bpsc से बहाल हुए TRE 1.0 में अभ्यर्थी, अ, जो शिक्षक बन गए हैं उसके मन में कन्फ्यूज़न अब चल रही है कि आखिर जब bpsc 2.0 में NIOS वाले को भाग नहीं लेने का मौका दिया गया, क्या मेरी डिग्री जो NIOS से ली गई है वह अब अमान्य कर दी जाएगी? अगर अमान्य हो जाएगी तो क्या मेरी नौकरी चली जाएगी? साथियों, इसके बारे में हम विशेष चर्चा करेंगे, लेकिन वीडियो के लास्ट में। इससे पहले कुछ ज़रूरी अपडेट है वो आपको बता दें। जो भी रेगुलर स्टूडेंट है, मतलब जो bpsc tre 2.0 के लिए फॉर्म फिलअप किए हैं उसका admit card आ चुका है। साथियों, आपको बता दें admit card कैसे डाउनलोड करना है और इसके पीछे क्या कुछ निर्देश दिया गया है bpsc के माध्यम से, पहले आपको बताते हैं। उसके बाद हम NIOS का चर्चा करेंगे, उसके बाद आपको bpsc से बहाल शिक्षक और छठे चरण के बारे में चर्चा करेंगे। आप बिल्कुल वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि आपको कंप्लीट कंफर्मेशन है ना मिल सके। देखिए साथियों, आपने यह लेटर देखा होगा, बिल्कुल ही देखा होगा, लेकिन फिर भी आपको अभी जो हम बताएंगे उसमें कुछ ज़रूर अलग बताएंगे, क्योंकि यह लेटर को केवल पढ़ देना या आपके को news पहुंचाना नहीं है, क्योंकि कुछ ऐसे अपडेट है जो हमें साइड से भी मिलती है, वह भी आपको हम बताते हैं। साथियों, आपने देखा कि आज यह लेटर पब्लिश किया गया है जिसमें विज्ञापन संख्या लिखा गया है छब्बीस बटे दो हज़ार तेईस। इसमें TRE 2.0 को लेकर जो admit card, मतलब आपका e admit card, final admit card नहीं होगा, आपका जो ई admit card issue किया जाएगा वह दो बारह दो हज़ार तेईस को किया जाएगा, मतलब कल से शनिवार से किया जाएगा। आप कल तक वेट कर लीजिए, है ना, मतलब कल आप डाउनलोड कर सकते हैं, आज तक वेट कर सकते हैं। साथियों, admit card download करने से पहले कुछ निर्देश दिया गया है, उसको थोड़ा सा समझिए।
एडमिट कार्ड अभ्यर्थी जो डाउनलोड करेंगे वे उससे पहले आप बीपीएससी के पोर्टल पर जाएंगे। सिंपली आप गूगल पर जाएंगे, गूगल पर लिखेंगे बीपीएससी पोर्टल, बीपीएससी नहीं लिखेगा, बीपीएससी पोर्टल। बीपीएससी पोर्टल लिखने के बाद आपके पास बीपीएससी गवर्नमेंट का एक लिंक खुल के आ जाएगा। वहां पर जब आप क्लिक करेंगे तो वहां पर आप अपना डैशबोर्ड लॉगिन करके, लॉगिन करने के बाद आपको वहां से अपना फोटो 25 के बी और इसका डायमेंशन 250 बाय 250 होना चाहिए, वहां पर जाकर आप अपलोड कर देंगे। अगर आपसे यह काम किया हुआ नहीं होगा तो किसी नियरेस्ट साइबर कैफे वाले को 10 या 20 रुपया देंगे, वे कर दे, वे आसानी से आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड कर देंगे। तो साथियों, यह बहुत ही सिंपल बात थी। आगे बात कर लेते हैं वर्ग सिक्स टू एट एवं वर्ग नाइन टेंथ से संबंधित वैसे अभ्यर्थी जिन्होंने सामाजिक विज्ञान या विषय का चयन किया है, वे इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र एवं राजनीति शास्त्र में किसी दो विषय जिसमें से एक विषय इतिहास या भूगोल विषय अनिवार्य है का चयन कर करके ही एडमिट कार्ड डाउनलोड से संबंधित आवश्यक प्रक्रिया करेंगे। मतलब जब आप सिक्स टू एट और नाइन टेंथ का एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे तो आपसे कुछ क्लेरिफिकेशन मांगा जाएगा। अगर आप दो विषय के लिए फॉर्म फिलअप किए हैं तो वह आप जिस प्रकार से फॉर्म भरे हैं वैसे सेलेक्ट करके निश्चित रूप से एडमिट कार्ड डाउनलोड कीजिएगा। देखिए साथियों, एक बड़ी जो इम्पोर्टेंट मुद्दा है जिसको लेकर हम पिछले दो दिन से आवाज़ लगा रहे थे कि माननीय बीपीएससी के चेयरमैन अतुल प्रसाद से मैं निवेदन किया था और बहुत सारे हमारे भाई बंधु, मीडिया बंधु ये आवाज़ लगाए थे कि आप इस स्टैंड को क्लियर कीजिए कि अभी जो माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा फैसला दिया गया है NIOS डीएलएड को लेकर, उसमें आप स्टैंड क्लियर करते हुए बताइए कि ये वैलिड होंगे या नहीं होंगे। तो साथियों, आज स्पष्टीकरण का एक यह लेटर अलग से तो नहीं पब्लिश किया गया है, लेकिन साथ में ही किया गया। मैं बीपीएससी के चेयरमैन को धन्यवाद देना चाहता हूं कि आपने इस सराहनीय काम किया। कम से कम अभ्यर्थी यह संशय के घेरे में तो नहीं रहे हैं, जो है क्लियर है, अब बता दीजिए। साथियों देखिए, तीन नंबर पॉइंट पर आप देख सकते हैं कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय दिल्ली द्वारा पारित न्यायादेश के आलोक में डीएलएड की डिग्री मान है, मान्य है। ऐसा नहीं किया गया, कहा गया कि मान्य नहीं है, लेकिन किसके लिए मान है आप थोड़ा सा समझिए। देखिए साथियों, आपको पता होगा NIOS डीएलएड दो हज़ार सत्रह में कराया गया था, मतलब उसका सेशन सत्रह उन्नीस था। तो जो अप्रशिक्षित प्रारंभिक शिक्षक जो दिनांक दस आठ दो हज़ार सत्रह के पूर्व से कार्यरत हैं, उनकी 18 माह की डीएलएड डिग्री मान्य होगी। मतलब आपको बता दें, अगर आपसे आप पहले से शिक्षक के पद पर नियुक्त थे दस आठ दो हज़ार सत्रह, इसमें छठे चरण के भी अभ्यर्थी नहीं आएंगे। सिक्स फेज के अभ्यर्थी का बहाली आपको पता होगा 2017 के बाद हुआ है, या आप भली भांति जानते हैं।
तो साथियों, इसमें सिक्स्थ फेज के अभ्यर्थी भी नहीं आएंगे, मतलब 2011 वाली जो बहाली आई थी वैसे अब, अ, शिक्षक जो NIOS से रिलेट किए थे, है ना, जो कि 10/8/2017 से पहले कार्यरत हैं, उनके लिए यह डिग्री केवल वैलिड होगा, केवल उनके लिए। बाद बाकी 2017 के बाद जो भी डीएलएड किए हैं, मतलब, अ, 2017, अ, के बाद NIOS डीएलएड किए हैं 17-19 सेशन में, अगर आप पहले से कार्यरत शिक्षक नहीं थे तो आपके लिए यह डिग्री किसी काम का नहीं है रहा। आप साथियों, आपको थोड़ा सा बता दें कि अब वे अभ्यर्थी भी इस एग्जाम में नहीं बैठ पाएंगे जो 17-19 सेशन में डीएलएड किए थे और 10/8/2017 से पहले कार्यरत शिक्षक नहीं हैं। तो ऐसे में साथियों, सिक्स्थ फेज वाले जितने अभ्यर्थी सिक्स्थ फेज में जो भी शिक्षक बन गए हैं, है ना, और वे डीएलएड से अपना प्रशिक्षण प्राप्त किए हैं, NIOS से डीएलएड किए हैं, वे इस परीक्षा में bpsc tre 2.O में भाग नहीं ले सकते हैं, क्योंकि आपकी डिग्री को अमान्य कर दिया गया है। साथियों, यहाँ तक आपने समझा। हम इस पर भी बात करेंगे कि जो भी अभ्यर्थी सिक्स्थ फेज में और bpsc के द्वारा बहाल फेज़ वन में जो शिक्षक बने हैं उसकी डिग्री अमान्य तो अभी हो चुकी है, क्या उसकी नौकरी भी चली जाएगी? हम इस पर भी विशेष बात करेंगे, लेकिन इससे पहले थोड़ा सा समझिए, जिसके एग्जाम नज़दीक है उसके सर पर कितना प्रेशर होगा आप जानते हैं। आगे देखिए साथियों, चार नंबर में लिखा गया है कि वर्ग वन टू फाइव से संबंधित अभ्यर्थियों को निर्देश किया जाता है कि कंडिका सात में वर्णित सर्वोच्च न्यायालय द्वारा पारित आदेश पर सहमति व्यक्त करते हुए एडमिट कार्ड डाउनलोड करने संबंधी प्रक्रिया करेंगे। मतलब अगर आप एडमिट कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं तो बिल्कुल कीजिए, इसमें आपको कोई रोक टोक नहीं है। लेकिन कंडिका सात में जो लिखा गया है सर्वोच्च न्यायालय के आदेश में, क्या लिखा गया है वो भी आपको हम बताते हैं। उसमें सीधा सीधा बताया गया है कि 18 माह का जो कोर्स है डीएलएड का, जो NIOS के द्वारा कराया गया है, वे वैलिड प्राइमरी शिक्षक के लिए नहीं है, वे वैलिड उन शिक्षक के लिए है जो पहले से दस आठ दो हज़ार सत्रह से दो हज़ार सत्रह से पहले से कार्यरत हैं। मतलब इस डेट से अगर पहले से कार्यरत शिक्षक हैं उसके लिए केवल यह डिग्री वैलिड है, लेकिन इसके बाद जो शिक्षक बने हैं उसके लिए यह डिग्री वैलिड नहीं है। तो आप समझ गए होंगे कि कंडिका सात में क्या लिखा गया है। मतलब आप इस कंडीशन को फॉलो करते हुए अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन एग्जाम में भी बैठ सकते हैं, आपका रिजल्ट इशू नहीं किया जाएगा। गलती से आपका रिजल्ट भी दे दिया जाता है तो आप शिक्षक पद के लिए वैलिड नहीं होंगे। सीधा सीधा समझिए, आपका एग्जाम देना या नहीं देना बात बराबर है। हाँ, अगर आप अपने नॉलेज को टेस्ट करना चाहते हैं, बस सीट प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो जाकर एग्जाम दे सकते हैं। मेरे तरफ से कोई रोक टोक नहीं है, ना ही bpsc आपको रोक रही है। साथियों, आपने समझा।
अब आगे देखिए, वैसे अभ्यर्थी जो शिक्षा विभाग एवं पिछड़ा एवं अति पिछड़ा कल्याण विभाग के अंतर्गत शिक्षक पद के लिए वर्ग सिक्स टू एट मतलब संगीत या कला विषय को छोड़कर आवेदन किए हैं तथा दोनों विभाग के लिए अलग-अलग विषय का चयन किया है, उन्हें केवल शिक्षा विभाग के लिए चयनित विषय के परीक्षा में सम्मिलित होना है। मतलब आ, अगर आपने कल्याण विभाग का फॉर्म भरा है, आपको पता होगा कि आ, पिछड़ा एवं अति पिछड़ा और उसके बाद आ, लिखा गया है कल्याण विभाग के अंतर्गत जो शिक्षक पद के लिए फॉर्म फिलअप किए हैं सिक्स टू एट के लिए और संगीत कला को छोड़कर, है ना, वे अभ्यर्थी केवल शिक्षा विभाग के लिए चयनित विषय का फॉर्म फिलअप करेंगे। अगर कल्याण विभाग में आपने दूसरा अन्य विषय चयन किया है तो आप शिक्षा विभाग में जो विषय चयन किए हैं उसका admit card डाउनलोड करेंगे। फिर आगे देखिए, सभी अभ्यर्थी प्रवेश पत्र की एक अतिरिक्त प्रति अपने साथ परीक्षा केंद्र पर ले जाना सुनिश्चित करेंगे एवं परीक्षा अवधि में वीक्षक के समक्ष हस्ताक्षर का उन्हें सुपुर्द कराना सुनिश्चित करेंगे। मतलब आपका दो कॉपी admit card का होगा, एक आपके पास है ना और एक आपको ले लिया जाएगा किस आ, मतलब जो वहाँ के वीक्षक रहेंगे उसके द्वारा। साथियों, आगे जो निर्देश दिया गया है, परीक्षा केंद्र कोड के संबंध में विस्तृत जानकारी आपको पाँच तारीख को दिया जाएगा, पाँच दिसंबर को। अभ्यर्थी को परीक्षा प्रारंभ होने से एक घंटा पूर्व ही जाना होगा, क्योंकि एक घंटा पूर्व आपका जो एंट्री गेट है वह बंद कर दिया जाएगा। आपका जो यूज्ड ओमार है जिस पर आपने एग्जाम दिया है उसको सील कराकर ही आप एग्जाम हॉल से बाहर निकलेंगे। साथियों, यह लेटर आपने देखा कि आज का है और bpsc आयोग द्वारा यह पब्लिश किया गया है। दोस्तों, जैसा कि हमने अभी आपको बताया था कि अभी हम एक अहम मुद्दा पर भी बात करेंगे जो छठे चरण में NIOS से डीएलएड किए थे और bpsc फ़ेज़ वन में NIOS से डीएलएड करके अपना नौकरी सुनिश्चित कर लिए हैं, क्या उसकी नौकरी पर कोई खतरा आएगी या नहीं आएगी। इसके पहले एक स्क्रीनशॉट बहुत ही वायरल हो रहा है, इसको भी देखते हैं। bpsc tre के इस सूचना में स्पष्ट किया गया है कि, मतलब कौन सूचना, अभी जो अब मैंने आपको दिखाया, जो बिहार सरकार के सरकारी शिक्षक रहते हुए NIOS डीएलएड किए हैं उन सभी का डिग्री मान्य होगा और वही शिक्षक इस परीक्षा में बैठ पाएंगे। साथियों, मैंने आपको एक्सप्लेन किया बहुत अच्छे तरीके से कि जो अभ्यर्थी, जो शिक्षक पहले से कार्यरत थे, जैसा कि मैंने आपको एक डेट दिखाया था दस आठ दो हज़ार सत्रह से पहले जो शिक्षक कार्यरत थे, है ना, वही इस परीक्षा के लिए भी वैलिड होंगे अगर आप फॉर्म फिलअप किए हैं तो। अगर पहले से आप कार्यरत शिक्षक नहीं है 2017 से पहले का, तो आप इस परीक्षा के लिए वैलिड नहीं है क्योंकि आपकी डिग्री अमान्य कर दी गई है। साथियों, छठे चरण में नियुक्त शिक्षक इस परीक्षा में नहीं बैठ बैठेंगे और उनका NIOS डीएलएड डिग्री इस परीक्षा के लिए अवैध, अवैध है। मतलब साथियों, आपका जो डिग्री इस परीक्षा के लिए इनवैलिड है। साथियों, केवल इस परीक्षा के लिए आपने देखा कि आपका छठा चरण में जो ज्वाइनिंग हुआ है या bpsc फ़ेज़ वन में ज्वाइनिंग हुआ है, तो आपका डिग्री अब वैलिड नहीं होगा। मतलब आने वाली अब जो एग्जाम होगी, चाहे बीपीएससी फ़ेज़ टू हो, फ़ेज़ थ्री हो या कोई भी अन्य एग्जाम हो जो टीचिंग के लिए, पीआरटी के लिए होगी, उसमें आपका NIOS का डिग्री वैलिड अब नहीं होगा। अगर ऐसे अभ्यर्थी जो NIOS से डीएलएड किए थे, चाहे वे छठे चरण में हो या बीपीएससी फ़ेज़ वन में हो, उसकी डिग्री उस समय वैलिड थी, आप उस समय के नोटिफिकेशन के आधार पर शिक्षक बने थे। लेकिन अभी क्या हुआ है उससे आपको कोई मतलब नहीं है, आपकी जॉब सुनिश्चित है। अगर साथियों आप थोड़ा सा छोटा सा एग्जाम्पल लीजिए, आपको पता होगा कि हाल ही में एक बहुत बड़ी बदलाव हुई थी, बीएड को प्राइमरी टीचर से हटा दिया, दिया गया था। इसकी पुष्टि सुप्रीम कोर्ट की थी और बीपीएससी भी इस बात को मानी थी, आपको पता होगा। आप यह भी बात जानते हैं कि केवल bpsc tre वन से वन टू फाइव मतलब पीआरटी से बीएड वाले को हटाया गया था, उसमें बीएड वाले अभ्यर्थी नहीं आए थे। क्या आपको पता है छठे चरण में जो अभ्यर्थी शिक्षक बने थे सिक्स्थ फेज में, उसमें पीआरटी में बीएड वाले स्टूडेंट थे या नहीं थे? तो भाई बिल्कुल थे। उसको हटाया गया? बिल्कुल नहीं हटाया गया और हटाया भी नहीं जाएगा, यह बात आप कान खोल कर सुन लीजिए। तो इसी प्रकार सेम मैटर आपका है, आप जिस समय शिक्षक बने हैं उस समय के नियमावली के अनुसार आप शिक्षक थे। अगर उस समय यह नियम आता तो आप नहीं बनते भाई। लेकिन फिर भी अभ्यर्थियों के मन में कन्फ्यूज़न है, तो इस कन्फ्यूज़न को दूर कीजिए। बहुत सारा वीडियो देखने से आपको काम नहीं चलेगा। हाँ, लेकिन इस तरह का अपडेट जब आएगा, एक फ्रेश लेटर निकाल दिया जाएगा जिसको सबको मानना ही है, चाहे वह जैसा हो, तो हम आपको अपडेट करेंगे। लेकिन अभी इस तरह का कोई बात न विभाग में चल रही है न कहीं। हो सकता है आपको कोई भड़का रहा होगा, अलग बात है, लेकिन आपकी जॉब छठे चरण में जो NIOS डीएलएड की है उसकी जॉब सुरक्षित है और बीपीएससी फ़ेज़ वन वाले की भी। साथियों, इससे यह स्पष्ट हो रहा है कि छठे चरण में नियुक्त शिक्षक का NIOS डीएलएड डिग्री है ना अवैध है। वास्तव बात है, छठे चरण के डीएलएड अभ्यर्थी के डिग्री अभी मतलब इनवैलिड है, अवैध है, लेकिन इससे पहले जब वह शिक्षक बने थे वे तो वैलिड थे। तो साथियों, आप इस बात से भली भांति स्पष्ट हो गए होंगे कि आपकी जॉब सुनिश्चित है और अगर हम पे विश्वास करते हैं तो विश्वास करके रखिए कि आपको कुछ नहीं होने वाला है, आपकी जॉब सुनिश्चित रहेगी। और साथियों, वीडियो में अभी तक बने हैं तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। हम वीडियो को लंबा नहीं खींचेंगे।